हेलो वीवर्स, मैं कंचन जायसवाल स्वागत करती हूँ आपका अपने किचन में। फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ लौकी की recipe और यकीन मानिए आपको भी बहुत पसंद आएगा। कभी कभी ना lauki ki sabji एक ही तरीके से खाते खाते बोर हो जाते हैं, तो कुछ ना कुछ सब्जियों में जो है हम लोग चेंज कर देते हैं और उसका स्वाद भी बढ़ जाता है, खाने में भी मज़ा आता है। तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और फ्रेंड्स, रिक्वेस्ट है आपसे कि अगर आप हमारे चैनल्स पे नए हैं, अभी तक आपने subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ subscribe ज़रूर कर लीजिएगा और हमें कमेंट सेक्शन में लिख करके बताइएगा भी कि वीडियोस आपको कैसी लगी है। लाइक भी ज़रूर कीजिएगा, आपका लाइक और कमेंट जो है हमारे मोटिवेशन का काम करता है। तो यहाँ पर हम जो है लौकी की ही recipe बनाने जा रहे हैं। तो फिर यहाँ पर जो है हमने एक 500 ग्राम, लगभग साढ़े पाँच सौ ग्राम की लौकी ली है और अब एक ही छोटा वाला ही लीजिए जिससे कि उसमें जो बीज जो है ना वो कम निकलेंगे। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे इसको कद्दूकस कर लिया है। कद्दूकस करने के बाद जो है थोड़ा सा इसमें हम नमक ऐड करेंगे। नमक ऐड इसलिए कर रहे हैं कि जो लौकी की आ, में पानी बहुत सारे होते हैं वो नमक डालने के बाद वो निकलते हैं। तो वे सारे पानी को जो है हमें निचोड़ करके जो है एक कटोरी में रख लेना है, इसे फेंकना नहीं है। आ, इसको हम बाद में यूज़ करेंगे, इसलिए इसको निकाल करके एक साइड रख दीजिए। और अब जो है इसमें अच्छे से आ, इस कद्दूकस किए हुए लौकी में से पानी निकल चुका है। तो इसमें हम फिर मसाले अब ऐड करेंगे। मसाले में यहाँ पर हम पहले एक मीडियम साइज़ का प्याज बारीक चॉप करके डालेंगे, दो हरी मिर्च बारीक चॉप करके और थोड़ा सा यहाँ पर हम नमक डालेंगे। आधी छोटी चम्मच हम यहाँ पर हल्दी और आधी आधी छोटी चम्मच जीरा, भुना हुआ जीरा पाउडर और आधी छोटी चम्मच जो है हम यहाँ पर गरम मसाला ऐड करेंगे। अब इसको हम बाइंड करने के लिए जो है बेसन का इस्तेमाल करेंगे। तो हमने यहाँ डेढ़ से दो चम्मच जो है बेसन का इस्तेमाल किया है। अगर बाइंडिंग करते समय आपको लगे कि वो बाइंड नहीं हो रहा है तो थोड़ा बहुत और बेसन आप डाल सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा बेसन नहीं डालना है, नहीं तो बेसन का जो है ना वो ज़्यादा टेस्ट आने लगेगा मुंह में। तो अब इसे हम छोटे-छोटे बॉल बना करके साइड में रख लेंगे। आप शेप दे सकते हैं, आप चाहे तो गोल बना सकते हैं या सिलेंडर, जो भी आपको हो उस शेप में आप बना लीजिए। इसको साइड में कर लीजिए। और लोहे की कढ़ाई हमने यहाँ पे इस्तेमाल कर रही हूँ। तेल को गर्म किया था और उसमें जो है सारे कोफ्ते को जो डाल करके अब हम इसे फ्राई कर लेंगे। बिल्कुल इसको अच्छे से फ्राई करना है और यहाँ पर जो फ्लेम है उसको हम मीडियम थोड़ा रखेंगे, हाई फ्लेम पे नहीं करना है, नहीं तो ऊपर से वो बिल्कुल लाल हो जाएगा और अंदर ही अंदर जो है वो कच्चापन रह जाता है। तो मीडियम फ्लेम पर ही इसको हम अच्छे से लाल कर लेंगे और इसे फिर निकाल लेंगे प्लेट में। तो देखिए सारे जो हैं कोफ्ते वो फ्राई हो चुके हैं और यहाँ पर हमने जो है दो बड़े साइज़ के प्याज लिए थे जिसे हमने कुकर में ही गला लिए थे। यहाँ पर आप पेस्ट भी ले सकते हैं, लेकिन हमने यहाँ पे कुकर में एक सीटी में इसको प्याज को गला लिया था जल्दी बनाने के लिए। तो यहाँ पर हमने फिर बर्तन को हमने यहाँ पर चेंज कर दिया है। तो तेल डाला है। तेल में हम जब गर्म हो गया तो हमने एक तेज पत्ता, एक चम्मच जो है लहसुन अदरक का पेस्ट डाला है, थोड़ी सी हींग और जो प्याज को हमने गलाया था कुकर में वो हम यहाँ पर ऐड कर रहे हैं। हमने यहाँ पे ढक दिया है क्योंकि इसकी थोड़े से जो प्याज डालने के बाद ना वो छींटे उठते हैं तो वो बिल्कुल प्लेटफॉर्म को जो है गंदा कर देता है। तो यहाँ पर थोड़ा सा थोड़ी देर के लिए हमने इसको ढक दिए हैं जिससे कि पानी जो छींटे उड़ रहे हैं वो अंदर ही अंदर रहे। तो अब हम इसे जो है प्याज को थोड़ी थोड़ी देर पे चलाते हुए भून लेंगे। और जब प्याज भुना जाएगा तब हम इसमें डेढ़ से दो चम्मच पानी ऐड करेंगे। जब भी सूखा पाउडर डालें तो पानी एक डेढ़ दो चम्मच ज़रूर डालें, इसे मसाले जलेंगे नहीं। तो एक चम्मच यहाँ पर हम भर के लाल मिर्च पाउडर डाल रहे हैं, एक चम्मच यहाँ पर हमने धनिया पाउडर मिक्स किया है और आधा छोटा चम्मच जो है हमने यहाँ पे हल्दी पाउडर ऐड किया है। अब इसको डालने के बाद फिर हम इसको चलाते हुए मसालों को भूनेंगे। मसाला जब भून जाए तब हम इसमें एक छोटा चम्मच जो है हमने यहाँ पर चिकन मसाला ऐड किया है। कोई भी ब्रांड का आप चिकन मसाला ले सकते हैं, इससे स्वाद जो है ना वो थोड़ा सा बढ़ जाता है, तो ज़रूर इस्तेमाल कीजिएगा। उसको डेढ़ से दो मिनट चलाने के बाद जो है हमने यहाँ पर एक छोटा चम्मच जो है गरम मसाला डाला है। गरम मसाला डालने के बाद जो है हम यहाँ पर ज़्यादा देर नहीं चलाएंगे, बस थोड़ी एक दो बार चलाने के बाद हम इसमें टमाटर की जो हमने प्यूरी बनाई थी पेस्ट, वो हम यहाँ पर ऐड करेंगे। लगभग एक टमाटर की प्यूरी है, वो डालने के बाद हम फिर इसको टमाटर को इस पूरे प्याज जो मसाले हैं उसके साथ भून लेंगे। भूनेंगे थोड़ी देर भूनेंगे, जब देखेंगे कि उसमें से वो तेल छोड़ देगा, अच्छी तरह से भून जाएगा हमारा मसाला। तो देख रहे हैं यहाँ पर बिल्कुल अच्छे से भून गया है, तेल छोड़ दिया है इसने, तो हमारा मसाला बिल्कुल अब तैयार हो गया है। तो यहाँ पर हम एक गिलास जो है पानी ऐड करेंगे। पानी हम आप चाहें तो जो ग्रेवी होती है ना उसकी कंसिस्टेंसी अगर आप गाढ़ी रखना चाहते हैं या फिर पतली रखना चाहते हैं उसी के अनुसार आप यहाँ पर पानी ऐड करें, ये आपकी चॉइस है। और जब थोड़ा उबल जाए, थोड़ी देर ग्रेवी पक जाए, तब हम इसमें कोफ्ते डाल देंगे एक एक करके। और बिना ढके ही हम डेढ़ से दो मिनट मीडियम आंच पर ही कोफ्तों, कोफ्ते को जो है ग्रेवी के साथ पका लेंगे। अब हमारा ये जो सब्जी है बिल्कुल तैयार हो चुका है, बहुत ही यमी और टेस्टी है। आप चाहें तो इसे चावल के साथ खा लें या फिर रोटी के साथ। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और प्लीज़ प्लीज़ हमारे चैनल को subscribe करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि ये सिर्फ recipe का ही नहीं, हमारे फूल प्लांट से भी रिलेटेड है।
वीडियोस। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में लिख करके हमें बताइएगा भी कि कैसा लगा। हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।